दोस्तों आज मैं दिसंबर 2018 का current affairs का वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन लेकर आया है दोस्तों, जो आने वाले एग्जाम में बहुत इंपॉर्टेंट है दोस्तों। आने वाले कंपटीशन एग्जाम में आपके लिए एक गोल्डन अपॉर्चुनिटी साबित होगा दोस्तों। तो यहाँ पे जैसे कि रेलवे, बैंकिंग और एसएससी का जो एग्जामिनेशन जनवरी और फरवरी हो, में होने वाला है और अभी दिसंबर में आरपीएफ का एग्जाम स्टार्ट हो गया है, उसके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है दोस्तों। आप देख लीजिए, इस वीडियो का अंत तक देख लीजिए दोस्तों। इसमें वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन मैं छांट के लेके आया हूँ दोस्तों, चूज करके लेके आया हूँ इसमें। आप देख सकते हैं पहला क्वेश्चन, हाल ही में छत्तीसगढ़ के मुख्यमंत्री के रूप में किसने शपथ ली है, जो दिसंबर में ही हुआ दोस्तों। इसमें देख सकते हैं इसका आंसर है भूपेश बघेल, जो कांग्रेस के नेता हैं। और सेकंड नंबर क्वेश्चन है, हाल ही में एफआईएच यानी फेडरल इंटरनेशनल हॉकी हॉकी विश्व कप 2018 का खिताब किसने जीता है? तो यहाँ पे आप देख सकते हैं आंसर पे बेल्जियम, जो नीदरलैंड को हराकर जीता हुआ, और ये कलिंगा स्टेडियम भुवनेश्वर में हुआ है दोस्तों, जो उड़ीसा में है। अब तीसरे क्वेश्चन को आप देख सकते हैं, हाल ही में भारत ने किस देश के लिए 1.4 करोड़ फोर बिलियन डॉलर पैकेज की घोषणा की है? ये भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है, वेरी इंपॉर्टेंट है। इसका आंसर है मालदीव। और चौथे नंबर क्वेश्चन को आप देख सकते हैं, श्रीलंका के प्रधानमंत्री के रूप में शपथ किसने ली है? तो इसका आंसर है दोस्तों रनिल विक्रम विक्रम सिंधे, जो पांचवी बार वहाँ के प्रधानमंत्री बने हैं और पांचवी बार प्रधानमंत्री बनने वाले में वो प्रथम है दोस्तों। और पाँचवें नंबर क्वेश्चन को आप देख सकते हैं कि मिस यूनिवर्स 2018 का खिताब किसने जीता है? तो इसका आंसर हो जाएगा दोस्तों कैटरीना ग्रे ने जीता है, जो जो थाईलैंड में हुआ था दोस्तों। और ये फिलीपींस देश से बिलोंग करती है दोस्तों, लेकिन इसका जन्म ऑस्ट्रेलिया में हुआ था। याद रखिए ये फिलीपींस देश से बिलोंग करती है दोस्तों, लेकिन इसका जन्म ऑस्ट्रेलिया में हुआ था। और छठे नंबर क्वेश्चन को आप देख सकते हैं, संयुक्त राष्ट्र संयुक्त राष्ट्र जलवायु सम्मेलन 2018 कहाँ आयोजित हुआ है? तो ये पोलैंड में हुआ है दोस्तों, जिसका कैपिटल वर्सा है। ये पोलैंड से रिलेटेड है, तो इसलिए इसका कैपिटल वगैरह पूछा जा सकता है। और सातवें नंबर क्वेश्चन पे है, किस देश के विदेश मामलों के मंत्री एंडर्स सेमुएल्सन भारत दौरे पर आए हैं? तो इसका आंसर है डेनमार्क देश के विदेश मामलों के मंत्री जो है वो एंडर्स सेमु सेमुएल्सन भारत दौरे पे आए हैं, और डेनमार्क की राजधानी कोपेनहेगन है दोस्तों। और आठवां नंबर क्वेश्चन आप देख सकते हैं, किस देश के परमाणु ऊर्जा संयंत्र ने 940 दिनों से अधिक लगातार यानी कंटिन्यू काम करके एक विश्व रिकॉर्ड बनाया है? तो उस देश का नाम दोस्तों अपना ही देश है, भारत देश है। और वो जो परमाणु ऊर्जा संयंत्र है वो कर्नाटक राज्य में स्थित है दोस्तों। और इससे पहले जिसने आ, ये रिकॉर्ड बनाया था वो यूनाइटेड किंगडम ने बनाया था दोस्तों। यूनाइटेड किंगडम में इंग्लैंड और स्कॉटलैंड वगैरह आता है दोस्तों। उस उन्होंने एक आठ सौ चौरानवे दिनों तक लगातार काम किया था दोस्तों। और आगे का क्वेश्चन मैं दिखा देता हूँ।
नौवां क्वेश्चन है, मिस इंडिया वर्ल्ड वाइड 2018 का ताज किसने जीता है दोस्तों? तो इसका आंसर हो जाएगा श्री सैनी। अगर दोस्तों इसी तरह का आप रेगुलर वीडियो देखना चाहते हैं तो हमारे चैनल को आप सब्सक्राइब कर लीजिए दोस्तों, और रेगुलर में इसी तरह की बेहतर वीडियो आपके सामने लाता रहूँगा दोस्तों। और यहाँ पे दसवें नंबर क्वेश्चन को आप देख सकते हैं, एक जाने मान एक जाने माने किस शास्त्रीय गायक का निधन हुआ है हाल ही में दोस्तों? तो उसका आंसर हो जाएगा पंडित अरुणा अरुण भाड़ू भादुड़ी नाम है उनका, जो 2014 में उन्हें बंगा विभूषण पुरस्कार दिया गया था। और ये बंगा विभूषण पुरस्कार पश्चिम बंगाल में दिया जाता है दोस्तों, वेस्ट बंगाल में दिया जाता है। ये वेस्ट बंगाल का एक आकर्षक पुरस्कार है दोस्तों। और ग्यारह ग्यारहवा नंबर क्वेश्चन है दोस्तों, बी डब्ल्यू एफ यानी बी डब्ल्यू एफ का फुल फॉर्म होता है बैडमिंटन वर्ल्ड फेडरेशन का वर्ल्ड टूर हुआ था दोस्तों। वर्ल्ड टूर जो इसमें फाइनल में जीतने वाली पहली भारतीय महिला कौन बनी है? तो उसका नाम है दोस्तों पीवी सिंधु। पीवी सिंधु का पूरा नाम है दोस्तों पुसारला वेंकटा सिंधु नाम है। और ये बैडमिंटन से संबंधित है दोस्तों, ये भी प्रश्न घुमा फिरा के पूछा जा सकता है, तो याद रखिए बैडमिंटन से संबंधित है। अब बारहवां नंबर क्वेश्चन आप देख सकते हैं, बिहार के किस पारंपरिक व्यंजन को जीआई टैग दिया गया है दोस्तों? जीआई टैग होता है जियोग्राफिकल इंडिकेशन नाम है, तो तो इसका आंसर हो जाएगा दोस्तों सिलाव खाजा। खाजा तो आप देखे होंगे, तो सिलाव खाजा नाम है जो नालंदा डिस्ट्रिक्ट में बहुत ज़्यादा फेमस है दोस्तों। ये जियोग्राफिकल इंडिकेशन क्यों दिया जाता है दोस्तों? अगर किसी भी प्लेस में, अगर किसी पर्टिकुलर प्लेस में अगर कोई भी चीज़ फेमस है, कोई व्यंजन वगैरह फेमस या कोई भी चीज़ फेमस है, तो उसे जियोग्राफिकल इंडिकेशन टैग दिया जाता है दोस्तों। अगर जैसे आपके शहर में अगर जलेबी मतलब बहुत ज़्यादा प्रसिद्ध है, तो उस शहर को प्रसिद्ध चीज़ बनाए रखने के लिए जीआई टैग दिया जाता है, तो ये आप ध्यान में रखिए। और तेरह नंबर क्वेश्चन जो है फिफ्टी फोर यानी चौरानवे ज्ञानपीठ पुरस्कार से किसे सम्मानित किया गया है? तो इसका आंसर हो जाएगा दोस्तों अमिताभ घोष को सम्मानित किया गया है। और चौदह नंबर का क्वेश्चन हो जाएगा दोस्तों, पर्सन ऑफ द ईयर 2018 का पुरस्कार किसे दिया गया है? तो इसका आंसर हो जाएगा दोस्तों जमाल खशोगगी को दिया गया है, जो एक पत्रकार है दोस्तों, जो राइटर है, और उन्हें मरणोपरांत दिया गया है ये पुरस्कार। और पंद्रह नंबर का क्वेश्चन हो जाएगा दोस्तों, कार्बन डाइऑक्साइड यानी सी ओ टू उत्सर्जन में भारत का कौन सा स्थान है दोस्तों? तो सी ओ टू उत्सर्जन में भारत का जो स्थान है दोस्तों, इसका आंसर हो जाएगा फोर्थ स्थान है, जिसमें साढ़े छः परसेंट उत्सर्जन भारत करता है। और फर्स्ट में चाइना है जो लगभग बीस परसेंट मतलब उत्पादन उत्सर्जन करता है दोस्तों। और सोलह नंबर का क्वेश्चन है, हिंदी साहित्य अकेडमी पुरस्कार किसे दिया गया है 2018 का? तो इसका आंसर हो जाएगा दोस्तों चित्रा मुदगल को दिया गया है दोस्तों।
अगला क्वेश्चन हो जाएगा दोस्तों, सत्रह नंबर का क्वेश्चन हो जाएगा। तो जी ट्वेंटी समूह के देशों का तेरहवां सम्मेलन कहाँ संपन्न हुआ है? तो इसका आंसर हो जाएगा दोस्तों ब्यूनस आयर, आयर्स, जो अर्जेंटीना का एक शहर है दोस्तों, जो अर्जेंटीना में है। तो ब्यूनस आयर्स इसको याद रखिएगा। और अठारह नंबर का क्वेश्चन है दोस्तों, भारतीय बैंक के पच्चीसवें गवर्नर किसे बनाया गया है? तो पच्चीसवें गवर्नर जो बने हैं उनका नाम है शशिकांत दास बने हुए, जो 2018 में बने। इससे पहले उर्जित पटेल थे जिन्होंने इस्तीफा दे दिया। और उन्नीसवें नंबर के जो है क्वेश्चन है, उन्नीस दो हज़ार उन्नीस में गणतंत्र दिवस के मुख्य अतिथि कौन होंगे? तो इसका आंसर हो जाएगा दोस्तों साइरिल रामफोसा हो जाएंगे, जो साउथ अफ्रीका के अभी प्रेजेंट में प्रेसिडेंट है दोस्तों। ये पूछा जा सकता है कि साइरिल रामफोसा कौन है, तो जो साउथ अफ्रीका के प्रेसिडेंट है दोस्तों, और ये गांधीवादी विचारों से विचारों को बहुत मानते हैं दोस्तों। और अगला क्वेश्चन हो जाएगा दोस्तों, बीसवां नंबर क्वेश्चन है, संयुक्त राष्ट्र संघ का जलवायु शिखर सम्मेलन सी ओ पी ट्वेंटी फोर कहाँ संपन्न हुआ दोस्तों? ये चौदह दिसंबर को संपन्न हुआ है दोस्तों। इसका आंसर हो जाएगा कोताविस, जो पोलैंड का एक शहर है दोस्तों। और इक्कीसवां नंबर क्वेश्चन हो जाएगा दोस्तों, जी ट्वेंटी का शिखर सम्मेलन भारत में कब होगा कब होगा? तो जी ट्वेंटी का जो शिखर सम्मेलन भारत मेजबानी करेगा और 2022 में करेगा दोस्तों। और बाईसवां नंबर क्वेश्चन है कि किस वैश्विक नेता ने हाल में नोबेल पुरस्कार वापस ले लिया है? मतलब किस वैश्विक नेता से हाल में नोबेल पुरस्कार वापस ले लिया गया? आज तक आपने सुना होगा कि नोबेल पुरस्कार नेता लोग को दिया जाता है या जो अच्छा काम करते हैं, लेकिन नोबेल प्राइज वापस ले लिया गया, तो उस नेता का नाम है आंग सान सू ची। इसी से आपको पता चलता है नाम से कि ये म्यांमार के नेता हैं, क्योंकि म्यांमार और चीन में ही ऐसा ऐसा नाम सुनने को मिलेगा। और तेईसवां नंबर है क्वेश्चन, आईसीसी यानी इंटरनेशनल क्रिकेट काउंसिल, इसका फुल फॉर्म होता है, का आधिकारिक प्रायोजक किस कंपनी को बनाया गया है? तो उसका आंसर हो जाएगा दोस्तों रॉयल स्टैग। आप देख सकते हैं आ, तो आईसीसी का जो प्रचार वगैरह करता है वो रॉयल स्टैग इस बार करेगा, उसी कंपनी को बनाया गया। और चौबीसवां नंबर क्वेश्चन है दोस्तों, किस देश की राजधानी की पुलिस ने प्रहरी योजना शुरू की है? तो वो भारत देश है दोस्तों, इसका आंसर हो जाएगा भारत। और दिल्ली पुलिस ने इस योजना की शुरुआत की है। अब पच्चीसवां नंबर क्वेश्चन हो जाएगा दोस्तों, किस देश ने भारत के बड़े नोटों पे प्रतिबंध लगाया है दोस्तों? तो इसका आंसर हो जाएगा नेपाल हो जाएगा। नेपाल ने ऐसा क्यों किया है दोस्तों? क्योंकि नेपाल में भारत की करेंसी जो था चलती है, वहाँ पे सौ, दो सौ, पाँच सौ और हज़ार के नोट सारे नोट चलती है और वहाँ पे बिना वीज़ा के भी आप जा सकते हैं। तो नेपाल में ये हुआ कि यहाँ तो डीमोनेटाइजेशन नोटबंदी तो हो गया, तो यहाँ पे हो गया, लेकिन नेपाल में तो नहीं हुआ था, तो वहाँ पे ये नोट अभी भी चल रहे थे। तो नेपाल सरकार ने बोला कि भारत को वापस ले लेने के लिए, लेकिन यहाँ के कोई यहाँ से कोई आ, काम नहीं किया गया, यहाँ से कोई बात नहीं किया गया, कुछ नहीं बताया गया, मतलब नोट वगैरह वापस नहीं लिया गया यहाँ से। तो नेपाल सरकार ने लास्ट में ये वहाँ पे अनाउंस कर दिया गया है कि वहाँ पे 500 और बड़े 1000 के बड़े नोटों नहीं चलेंगे, वहाँ पे 100 से नीचे के नोट चलेंगे और 100 का नोट चलेगा। तो ये कंडीशन है दोस्तों। और जब छब्बीसवां नंबर क्वेश्चन है दोस्तों, किस देश ने गीता महोत्सव आयोजित करने की घोषणा की है? तो इसका आंसर हो जाएगा दोस्तों मॉरिशस। तो मॉरिशस देश ने गीता महोत्सव आयोजित करने की घोषणा की है। अब ये दोस्तों इससे रिलेटेड एक क्वेश्चन और बनता है दोस्तों कि गीता महोत्सव 2018 कहाँ आयोजित किया गया था? तो ये हरियाणा में आयोजित किया गया, कुरुक्षेत्र में। मैं जल्दी जल्दी बोल रहा हूँ दोस्तों, इसलिए थोड़ा सा मतलब हड़बड़ा जा रहा हूँ, इसलिए आप टेंशन बिल्कुल मत लीजिए दोस्तों। आपके लिए मैं जल्दी जल्दी बना रहा हूँ क्योंकि आपका ज़्यादा समय बर्बाद नहीं हो जाएगा और कम ही समय में आप ये क्वेश्चन को मतलब सुन सकते हैं, आप देख सकते हैं और इसको यूज कर सकते हैं। सत्ताईस नंबर का क्वेश्चन आप देख सकते हैं, रेलवे से रिलेटेड है, पूछा जा सकता है कि रेलवे ने खाली कंटेनर के परिवहन में कितने प्रतिशत की छूट प्रदान की है? तो यहाँ पे आप देख सकते हैं पच्चीस परसेंट छूट प्रदान की है दोस्तों। और अट्ठाईसवां नंबर क्वेश्चन है दोस्तों, I double F के यानी international film festival of Kerala में किस फिल्म को सुवर्ण चक्रम पुरस्कार से सम्मानित किया गया है? तो उस फिल्म का नाम है दोस्तों डार्क रूम। और अगला क्वेश्चन है दोस्तों ट्वेंटी नाइन क्वेश्चन है, ट्वेंटी नाइनवा क्वेश्चन है, राजस्थान के नए मुख्यमंत्री, नए सीएम कौन बने हुए हैं? तो इसका आंसर हो जाएगा दोस्तों अशोक घे गहलोत बने हुए, जो कांग्रेस के नेता हैं और वहाँ के गवर्नर जो है कल्याण सिंह है दोस्तों। इससे रिलेटेड क्वेश्चन बनता है दोस्तों, ये दिसंबर में ही हुआ है। और तीसवा नंबर क्वेश्चन है, मध्य प्रदेश के नए मुख्यमंत्री कौन बने हुए हैं? तो 2018 में दोस्तों तीन राज्यों के मुख्यमंत्री बने हैं, तीन राज्यों के सीएम बने हैं। तो यहाँ तीनों का मतलब मैं क्वेश्चन बना दिया हूँ दोस्तों। इसका आंसर हो जाएगा मध्य प्रदेश के जो मुख्यमंत्री बने हुए हैं उसका नाम है कमलनाथ, जो कांग्रेस के ही नेता हैं, और वहाँ का गवर्नर जो है आनंदीबेन पटेल हैं। और छत्तीसगढ़ का भी गवर्नर जो होता है आनंदीबेन पटेल को ही बनाया गया है। ये दो राज्यों की गवर्नर है। और थर्टी इकतीसवां क्वेश्चन है दोस्तों, डेनमार्क का प्रधानमंत्री अभी कौन है? क्योंकि डेनमार्क अभी चर्चा का विषय बना हुआ है दोस्तों, तो इसका आंसर हो जाएगा लार्स लोकी रामुसेन बना हुआ है दोस्तों। और बाईस थर्टी टू नंबर क्वेश्चन है दोस्तों, मिस वर्ल्ड 2018 का खिताब किसने जीता हुआ? तो इसका आंसर हो जाएगा दोस्तों वानिसा पॉन्स डी लियोन ने बना हुआ है, जो मैक्सिमो से बिलोंग करती है, जो मैक्सिमो की है। और ये 8 दिसंबर को चीन के चाइना के सानिया शहर में आयोजित किया गया था। तो चीन या चाइना बोले बात एक ही है दोस्तों। और तैंतीसवां क्वेश्चन है दोस्तों, लास्ट क्वेश्चन है इसका, किस पेमेंट बैंक ने इंटरनेट बैंकिंग सेवा शुरू की है? ये भी बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों। इसका आंसर हो जाएगा इंडिया पोस्ट पेमेंट बैंक ने स्टार्ट की है दोस्तों।
आप अगर किसी भी एग्ज़ाम की तैयारी करते हैं दोस्तों तो ये जनरल अवेयरनेस एक ऐसा चीज़ है दोस्तों, इसे आप पढ़ते रहेंगे रहेंगे तो आपका एक साल दो साल लग जाएगा। इसलिए मेरा सजेशन है कि आप तीन से छः मंथ का ही current affairs देखिए और ज़्यादा क्वेश्चन ना देखिए। आप वेरी इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन देखिए। मैं अक्टूबर, नवंबर और दिसंबर का मैं वीडियो बना दिया बना दिया हूँ दोस्तों, जिसमें वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन को मैं लिया हूँ जो एग्जाम में आ सकता है दोस्तों, हंड्रेड परसेंट आ सकता है। अगर इसमें से तैंतीस क्वेश्चन मैं बना हूँ, इसमें से अगर आप चार पाँच नंबर का भी आ जाता है तो बहुत बड़ी बात है दोस्तों। तो आप हमारे चैनल में विजिट करके देख सकते हैं, अक्टूबर, नवंबर और दिसंबर का मैं बना दिया हूँ, अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर 2018 का बनाया हूँ, जो आपके आने वाले कंपटीशन एग्जाम के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है दोस्तों। और इसी प्रकार की अगर रेगुलर अपडेट किसी भी प्रकार की चाहिए एजुकेशन से रिलेटेड तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, आज ही सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को भी दबा दीजिए, जिससे सबसे पहले हमारा वीडियो आपको मिलता रहेगा।
तो दोस्तों हंसते रहिए और हंसाते रहिए और डेली हमारा वीडियो सुबह छः से लेकर नौ बजे के बीच पाते रहिए। तो जय हिंद।